हेलो एवरीवन स्वागते आप लोगों का मेरी यूटूब चैनल LWD जॉप में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पर्मानेंट सरकारी भरती की जिसमें सभी राज्यों के कैनिडेट बिल्कुल आविदन कर सकेंगे सैलरी काफी अच्छी मिलने वाली है लेवल 4 के अकॉ सब्सक्राइब करना होगा तो चलिए देख लेते हैं वेकंसी कहां से है और इसमें जो है योग्यता क्या मांगी गई है पद का क्या नाम है पे सकेल और अधर अलावेंस जो है आप देख सकते हैं लेवल 4 के अकॉर्डिंग ही है जो कि मैंने आप लोगों को थमनेल में ही दिया है 25,500 से लेकर 81,100 तक इसमें सैलरी साथ में बहुत सारे जो है इसमें बेनिफिट्स जैसे की फ्री एकॉमोडेशन है रहने की सुविधा है एचारे है ट्रांसपोर्ड अलावेंस है लीव ट्रेवल कंसेशन है फ्री मैडिकल फैसिलिटीज है रासन्वनी है ठीक है और नई pension scheme के तहट जो है pension के सुविधा भी है central government norms के according अभी vacancy कहां से जारी हुई है तो इंडो तिबद बॉर्डर पुलिस फोर्स ministry of home affair government of India के तहट ये vacancy है इसमें जो है selection जो है आप लोगों को कहां होगा तो selection के लिए यहाँ पर लिख दिया है जो भी candidate selected होंगे selected जो candidate होंगे will be liable to serve anywhere in India और abroad कहीं पर भी भारत में किसी भी राज्य में आपकी जो है नौकरी लगेगी या फिर विदेश में भी लग सकती है starting में जो है temporary basis पर जो है इसमें selection होगा उसके बाद जो है वो permanent कर दिया जाएगा ठीक है यह आप ध्यान में रखें बिलकुल permanent करेंगे इसमें करेंगे male female जो है सब भी apply कर सकते है head constable education and stress counselor की vacancy है कुल पदों की संख्या 112 है जिसमें male female में भी जो है उन्होंने divide किया है male की 96 है पद female के 16 है category देखें तो central government norms के according जो है जितने भी आरक्षित वर्ग है उनको आरक्षन की सुविधा रहेगी तो undeserved case में 37 पद है male के और female के 6 पद है SC के 15 vacancy है female की 3 है ST के 7 है और female का किवल 1 पद है OBC के 24 है पद female के 4 है EWS के 13 है male के और 2 है female के यह official website है जहां पर आप लोगों को आविधन करना होगा notification भी यहीं से आप चेक कर सकते हैं आप लोगों को official website का link share किया जाएगा अभी मैं आप लोगों को बता दोंगी कैसे जो है notification को चेक करना है कैसे apply करना है last date आपको बता दी दुबारा से बता दे 5 अगस्त last date है eligibility condition क्या रहेगी तो इसमें उम्र जो है 20 से 25 वर्स के बीच में रहनी चाहिए उम्र सीमा जो है वो काफी कम है आयू सीमा में छूट जो है वो बिलकुल इसमें मिलेगी यहाँ पर cut off date for age and relaxation जो है वो बिलकुल दिया गया है ठीक है नीचे देखें SCST 5 साल की है OBC 3 साल की है उसके बाद ex-serviceman को यहाँ पर छूट है अलग-अलग category wise बस यही बस इतना ही है कि SCST और OBC को ठीक है और ex-serviceman को qualification जो है आप लोगों की यहाँ क्या चाहिए तो यहाँ पर आपने graduation किसी भी subject से किया है साथ में आपके पास B.Ed है ठीक है तो आप यहाँ पर बिलकुल apply कर सकते हैं किसी भी राज्य के candidate है या फिर आपने B.Ed किया है और आपके पास इस नातक में psychology आपने subject के रूप में पड़ा है तो बिलकुल आप यहाँ पर apply कर सकते है तो फिजीकल स्टेंडर्स में भी जो है यहाँ पर height in cm और chest in cm केवल male candidate के लिए तो यहाँ पर for other state and union territories के लिए यहाँ पर 170 male के लिए height चाहिए और female के लिए 157 चाहिए यह ध्यान में रखना है यानि medical जो है वो बिलकुल होगा कैसे जो है apply करना है तो official website का link यहाँ पर भी दिया हुआ है यहाँ पर application fees and mode of payment क्या रहेगा 100 rupees ही जो है लग रहे है mail candidate जो की undeserved OBC and EWS के हैं बाकि SC ST female candidate ex-serviceman की कोई fees नहीं है selection process कैसे रहेगा तो आपका जो है test होगा इसमें एक्जाम रहेगा physical efficiency test जो है रहेगा और physical standard test रहेगा physical efficiency test में क्या रहेगा तो phase 1 में बता दिया है समय भी बता दिया है written examination जो है 100 marks कर रहेगा उसमें क्या पूछेंगे तो इंग्लिस हिंदी जर्नल अविरेंस मैट्स पूछा जाएगा दोनों भासाओं में रहेगा हिंदी इंग्लिस दोनों में psychology के जो है question रहेंगे 60 marks के तो जिन्होंने सनातक में psychology पढ़ा है तो उनके लिए तो काफी अच्छी जो है ये वेकेंसी रहने वाली है और जिन्होंने नहीं पढ़ा है तो यहां पर syllabus दिया हुआ है कितने कितने marks के जो है topic wise पूछा जाएगा वो आप देख सकते हैं लिंक आप लोगों को बिल्कुल शियर कर दिया जाएगा minimum cut of percentage of marks for qualifying in written examination तो इसमें general EWS act servicemen category को 35% लाने जरूरी है यह passing marks है और SCST OBC non criminal 33% marks लाने हैं तो return test होगा और negative marking नहीं है return test में कोई negative marking नहीं है उसके बाद जो है यहां पर merit list तयार होगी फिर document verification के लिए आपको बुलाया जाएगा जितने भी आपके educational certificate है और जो भी आरक्षित वर्ग है वो अपने document जो है वो बिल्कुल तयार कर वाले अगर आप इसमें आवितन करने के चुक हैं क्योंकि भारत में किसी भी जगे आपकी यहां पर job लग सकती है तो यहां पर official website पर आएंगे सबसे पहले और यहां पर देखिया view all news में तो इसमें फोर्थ नंबर पर जो advertisement है इस पर आप लोग क्लिक करेंगे तो यह vacancy है तो जितने भी राजियों की vacancy जारी होती है सिक्षक भरती की आप लोगों को सूचना वीडियो के माद्धिम से दी जाती है इसमें 5 अगस्त last trade है यदि आप आवितन करेंगे मिलेंगे next video में thank you